भारतीय जनता पार्टी की टीकमगढ़ लोकसभा को लेकर आज बैठक संपन्न हुई। लोकसभा क्लस्टर प्रभारी भूपेंद्र सिंह इस बैठक में शामिल हुए। वहीं भाजपा कार्यालय में पत्रकार वार्ता में पत्रकारों से रूबरू भूपेंद्र सिंह हुए। उन्होंने कहा कि लोकसभा चुनाव में Narendra Modi के नेतृत्व में भाजपा की एक बार फिर से प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बनने जा रही है। टीकमगढ़ शहर के एक निजी गार्डन में टीकमगढ़ लोकसभा की तैयारियों को लेकर महत्वपूर्ण बैठक आयोजित की गई थी। मुख्य अतिथि के रूप में टीकमगढ़ लोकसभा के लिए भाजपा लोकसभा प्रभारी पूर्व मंत्री व खुरई विधायक भूपेंद्र सिंह, विधायक व भाजपा प्रदेश महामंत्री हरिशंकर खटीक, वरिष्ठ भाजपाई नेता शामिल हुए। बताया गया कि टीकमगढ़ लोकसभा चुनावी की तैयारियों को लेकर यह महत्वपूर्ण बैठक आयोजित की गई है, जिसमें टीकमगढ़, जतारा, खरगापुर, पृथ्वीपुर, निवाड़ी, chhatarpur, महाराजपुर व बिजावर विधानसभाओं के वरिष्ठ भाजपाई नेता, वर्तमान व पूर्व भाजपा जिलाध्यक्ष, विधायक, समस्त जिला पदाधिकारी, मोर्चा अध्यक्ष, मंडल अध्यक्ष, महामंत्री व वरिष्ठ कार्यकर्तागण उपस्थित रहे। भूपेंद्र सिंह ने बताया कि भाजपा कार्यकर्ताओं व पदाधिकारियों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि आगामी लोकसभा चुनाव सरकार बनाने के लिए नहीं, बल्कि यह भारत को प्रधानमंत्री Narendra Modi के नेतृत्व में दुनिया में परम वैभव तक पहुंचाने का चुनाव है।
के द्वारा लोकसभा की चुनाव की तैयारियों की दृष्टि से आज टीकमगढ़ संसदीय क्षेत्र की बैठक थी, जिसमें हमारे सभी माननीय विधायकगण, पार्टी के सभी वरिष्ठ नेतागण, जिलाध्यक्षगण, सभी लोग उपस्थित थे। और हम लोगों ने जो पार्टी के आगामी कार्यक्रम है उन सारे कार्यक्रमों की एक कार्ययोजना बनाई है। उस कार्ययोजना के आधार पर हम सब लोकसभा चुनाव की तैयारियों में लगे हुए हैं। आज टीकमगढ़ संसदीय क्षेत्र लोकसभा क्षेत्र के चुनाव कार्यालय का भी शुभारंभ हुआ है और इकतीस जनवरी तक पूरे देश में सभी जगह लोकसभा चुनाव के भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय प्रारंभ हो गए हैं। और आगामी जो हम लोगों के कार्यक्रम है, चार फरवरी से गांव चलो अभियान प्रारंभ हो रहा है। उस कार्यक्रम की तैयारियों हुई प्रत्येक पर हम लोगों को इक्यावन प्रतिशत वोट प्राप्त करना है, उसकी कार्य योजना बनी है। और जो गरीब कल्याण की योजना है, उन गरीब कल्याण की योजनाओं का लाभ हर गरीब को मिले, भारतीय जनता पार्टी की हमारी सरकार ने माननीय मोदी जी के नेतृत्व में देश के अंदर भ्रष्टाचार मुक्त सरकार देने का काम इन दस वर्षों में किया है। सुशासन लाने का काम इन दस वर्षों के अंदर हुआ है। इसके साथ साथ एक सशक्त भारत, मजबूत भारत, गौरवशाली भारत, शक्तिशाली भारत के निर्माण की दिशा में माननीय मोदी जी के नेतृत्व में हम लोग आगे बढ़े हैं। मोदी जी की गारंटी पर आज पूरे देश को विश्वास है। सबके सबका साथ सबके विकास के जो हमारा संकल्प सूत्र है उसके आधार पर, और इसलिए आज पूरे देश में जनता ये चाहती है कि माननीय Narendra Modi जी देश के फिर से प्रधानमंत्री बने, और उसी सब तैयारियों में हम लोगों की आज की ये बैठक थी।
लोकसभा के लोकसभा में प्रमुख मुद्दा क्या रह गया राम मंदिर के बाद में?
देखिए, लोकसभा में हम लोग आधार पर जो हमारी योजनाएं हैं देश के विकास की, उन योजनाओं के आधार पर, देश में सुशासन के आधार पर, इन सब मुद्दों के आधार पर मोदी जी जैसा नेतृत्व जिस पार्टी के पास है, इस सब आधार पर हम लोग जनता के बीच में जाएंगे और जनता का आशीर्वाद मिलेगा। आज तो देश में कोई भी ऐसा नेता नहीं है जो मोदी जी की तुलना जिससे की जा सके, और इसलिए मोदी जी जैसा जो ना केवल भारत के बल्कि दुनिया के नेता है, ऐसा नेतृत्व और ऐसे हमारी पार्टी, हमारी विचार, इस सब और जनता के बीच।
ठीक ठीक है।